नमस्कार, तो आज हम डिस्कस करने वाले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, एक इंटरनल पॉलिटिक्स, उसको आप कह सकते हैं clearly all India football federation में जो चल रहा है और जिसका रिजल्ट भी आपके सामने आ चुका है। तो देखिए, मैं इस वीडियो में किसी का साइड लेकर नहीं, एकदम न्यूट्रल होकर, अ, जो है दोनों पक्ष की बात यहां पर रखने की कोशिश करूंगा और हम जानेंगे कि क्या ऐसे सिनेरियो या सिचुएशंस हुए जो कि जनरल secretary Shaji Prabhakaran को ऑल इंडिया football फेडरेशन जो है वो निकाल देता है, एकदम रातों रात, रातों रात निकाल देता है। Because आपने देखा 6 नवंबर को उन्होंने एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने ऐसा बोला था, जो उनका एक इंटेंशन था कि पर्सनल इंटरेस्ट के लिए काम ना करें, देश के लिए काम करें, और ऐसा कुछ कुछ उन्होंने ट्वीट किया था और उन लोगों को पॉइंट आउट किया था जो कि शायद सही से काम नहीं करते उनके हिसाब से, ठीक है। और अगर मैं आपको ये बात बताना चाहूं तो बहुत पहले से ही, मतलब कई महीने पहले से ही जो शाजी प्रभाकरन है उनके काम को लेकर जो मेंबर्स है वो खुश नहीं थे, मतलब बहुत पहले से। तो ये भी बात आपको समझ के चलना पड़ेगा कि वहां पर कई लोगों का इस तरह से कहना था, जिस तरह की बातें निकल के आ रही है अंदर से, कि जो कमेटी के कुछ मेंबर्स हैं उनको इनका काम करने का तरीका सही नहीं लगता था, कुछ डिसीजन मेकिंग जो इनकी थी कि वन साइडेड टाइप के, वो सही नहीं लगते थे। तो बहुत सारी ऐसी चीजें थी जो कि कमेटी मेंबर्स को भी पसंद नहीं। और एक और बात यह भी थी कि ये प्रॉपर इलेक्टेड होके भी वो कोई सेक्रेटरी नहीं बने थे, ठीक है। उनको एक बनाया था, उनका जो एक्सपीरियंस और इस टाइप की चीजें देखकर कि शायद अच्छा काम करेंगे। और पहले भी एक और बात, अ, ये निकल के आई है कि शाजी प्रभाकरन साहब के काम से दिल्ली football में भी लोग जो है खुश नहीं थे। ये बातें क्लियर है, ये सबको पता भी है, ये मैं अभी बता रहा हूं और आपको पता चल रही है, ऐसा नहीं है, ये बात पहले से पुरानी है और इन बातों के ऊपर पहले भी कई बार जो है चर्चाएं हो चुकी है। अब ये एक बात और देखिए, ऑल इंडिया football फेडरेशन ने जो अनाउंस किया उसमें कहा है कि ब्रीच ऑफ ट्रस्ट जो है वो शाजी प्रभाकरन ने किया है, जिसके ऊपर शाजी प्रभाकरन ने फिर एक ट्वीट किया जिसको आपने देखा ही, उसमें कहा है कि ये एक बड़ी एलिगेशन उनके ऊपर है कि मैंने किसी का विश्वास जो है उसको तोड़ा है। ये शाजी प्रभाकरन के साइड से आया है कहना। अब देखिए यहां पर इंटरनल पॉलिटिक्स का इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल है, because कल्याण चौबे सडनली रातों रात इतना बड़ा डिसीजन नहीं ले सकते। यहां पर उनके ऊपर भी प्रेशर है जो वहां पे कमेटी मेंबर्स हैं, मतलब कमेटी मेंबर्स के अलावा बाहर के भी कुछ लोगों का इसमें योगदान हो सकता है। अब उसके ऊपर मैं एकदम क्लियरली नहीं बोल सकता हूं, लेकिन हाँ इसके ऊपर मैं बोल रहा हूं कि हाँ ये भी है, तो ये भी एक चीज है। और इसके अलावा एक और बात यह है कि जिस तरीके से शाजी प्रभाकरन की सैलरी थी, सैलरी आपको पता 12 लाख, इससे काफी स्टेट एफएस के लोगों को भी परेशानी थी, क्योंकि भाई इतनी सैलरी, मतलब जो पहले सेक्रेटरी की सैलरी थी उनसे तो बिल्कुल डबल के भी ऊपर, तो बहुत ज्यादा हाई सैलरी भी थी। तो इससे कई स्टेट एसोसिएशन उसके ऊपर पहले ही अपनी जो आपत्ति जता चुके थे। आपने पहले भी देखा इसके ऊपर कई स्टेट अफेयर्स के जो, अ, प्रेसिडेंट सेक्रेटरीज है उन्होंने भी कहा था कि भाई इतनी सैलरी क्यों, इतनी सैलरी देता है क्या कोई, और क्यों चाहिए। तो इसके ऊपर शाजी प्रभाकरन ने कहा था कि भाई मैं तो और सैलरी डिजर्व करता हूं बहुत ज्यादा। तो इस तरीके से कि इंटरनल पॉलिटिक्स के चलते शाजी प्रभाकरन को जो है पद से हटा दिया जाता है रातों रात। तो ये कुछ सिनारियो वहां का है और इसमें ऑब्वियसली कई लोगों का इन्वॉल्वमेंट है। इसमें केवल प्रेसिडेंट का डिसीजन है ऐसा नहीं है, अगर ऐसा आपको लग रहा है तो बिल्कुल नहीं है, इसमें कई लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, because ऐसे ही डिसीजन नहीं ले लिया जाता है।
अब देखिए यहां पर एक सिचुएशन ये क्रिएट होती है कि कई लोगों के दिमाग में यही आ रहा होगा कि अब Shaji Prabhakaran आपने जनरल सेक्रेटरी को हटा दिया तो क्या indianfootball एकदम खतरे में चला गया, डूब गया या क्या हो जाएगा, क्योंकि विजन जो था उनके साथ बैठ के बनाया गया था, वो पूरी प्लानिंग उनके साथ देखी गई थी, तो क्या होगा अब? तो इसके लिए आपको चिंता की ज्यादा जरूरत नहीं है, ये मैं आपको बिल्कुल कह सकता हूं। क्यों? क्योंकि देखिए आपने देखा था कुछ टाइम पहले डिप्टी जनरल सेक्रेटरी पद पे जो सत्या साहब है, जो कर्नाटका football एसोसिएशन के भी सेक्रेटरी है, उनको deputy general secretary of AIFF बनाया गया था। जैसे कि आपने देखा, अभी कई लोग इसको यहां पर भी कड़ी से कड़ी कनेक्ट कर सकते हैं कि सत्या साहब को कुछ टाइम पहले डिप्टी जनरल सेक्रेटरी बनाया गया, तो क्या पहले से प्लानिंग चल रही थी कि सत्या साहब को जनरल सेक्रेटरी बनाना है? यहां पे आप कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इसके ऊपर हम एकदम, अ, सटीकता से बोलें ये मैं बिल्कुल अभी नहीं कह सकता। लेकिन मैं ये जरूर कह सकता हूं कि यहां पर जो रिप्लेसमेंट हो रहा है कि Shaji Prabhakaran तो अभी निकल चुके हैं और यहां पर सत्या साहब जब सेक्रेटरी पद संभालेंगे तो सत्या साहब का अगर आप बैकग्राउंड पे जाते हैं तो आपको एक चीज अच्छी लगेगी कि यार वो इंसान भी काफी पॉजिटिव काम कर चुका है कर्नाटक football के लिए। आप देखिए कर्नाटक football में जिस तरह का ग्रास रूट डेवलपमेंट सत्या साहब लेकर आए हैं, जिस तरह से वहां पर लीग को उन्होंने अच्छा किया है, जिस तरह से कर्नाटक स्टेट टीम में भी संतोष ट्रॉफी जीती और वहां पर जो प्लान्स भी, अपकमिंग प्लान्स भी है कर्नाटक football के लिए, तो जो उनका विजन है कर्नाटक football के लिए है, वैसे ही विजन अब वो indianfootball के लिए रख सकते हैं। आप देखिए अंडर फाइव, अंडर सेवन, अंडर नाइन इस तरह की भी लीग्स लेकर आ रहे हैं और इतनी ज्यादा टीम्स वहां पे पार्टिसिपेट भी कर रही है। तो जो विजन वो दे रहे हैं कर्नाटक में, अगर उस विजन को आप देखें कि क्या सत्या साहब यहां पर भी अच्छा काम कर सकते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि बिल्कुल कर सकते हैं, because वो एक बहुत ही विजनरी इंसान है जिसने अपने दम पे कर्नाटक football को चेंज किया है। क्योंकि कर्नाटका football पहले एक बहुत बड़ा नाम था indianfootball में, मैसूर स्टेट के नाम से, वो कहीं ना कहीं नीचे जा चुका था, उसको पूरा उठाया है सत्या साहब ने। तो अभी वो यहां पर जो है जनरल सेक्रेटरी पद पे आएंगे, तो मैं यहां पर अगर उनके उस काम को देखूं तो मैं बिल्कुल थोड़ा सा श्योर हो सकता हूं कि यहां पर भी अगर वो उसी तरीके से काम करेंगे तो नो डाउट बहुत अच्छा काम करेंगे। लेकिन अगर यहां पर उनके काम से किसी को तकलीफ होगी then may be वो भी कभी भी चेंज हो सकते हैं। ये भी आपको क्लियर देखने को मिल सकता है और ये मैं अभी से बोल भी सकता हूं, क्योंकि देखिए यहां पर क्या होता है ना कि एज अ जनरल सेक्रेटरी कि आपके काम से सारे कमेटी मेंबर, सारे स्टेट अफेयर्स खुश हों, ये जरूरी नहीं है। हो सकता है किसी को आपका काम पसंद ना आए, किसी को पसंद आए, तो ऐसा होता है। तो आप देखते हैं कि सत्या साहब यहां पर किस तरह से उस कमान को संभालेंगे, और मुझे यहां पर नहीं लगता है कि indianfootball एकदम नीचे चला जाएगा, ऐसा मुझे नहीं लगता है, क्योंकि सत्या साहब भी एक विजनरी इंसान है, वो भी इस काम को बहुत अच्छे से कर सकते हैं। और देखिए मैं एक चीज जरूर चाहूंगा कि Shaji Prabhakaran जो है अभी तो वहां से बिल्कुल टर्मिनेट हो चुके हैं, सैक कर दिया गया उनको। तो मेरे हिसाब से Shaji Prabhakaran को अब क्या इंटरनल मैटर्स हैं या indianfootball में एक्चुअली में क्या चल रहा है, क्या रियल रीजंस उनके हिसाब से हैं उनको निकालने के, या क्या जितने भी मैटर्स हो सकते हैं सबके बारे में जनता को बताना चाहिए। और मेरा चैनल भी उनका स्वागत करता है, मेरी तरफ से भी उनको इनविटेशन मैं बिल्कुल दूंगा कि वो अगर आके यहाँ पर कुछ शेयर करना चाहें, हमसे डिस्कशन करना चाहें, बिल्कुल welcome.
और मैं चाहूंगा कि वो ओपन हो, क्योंकि अभी तो कॉन्ट्रैक्ट वगैरह है नहीं, तो वो कुछ भी बोल सकते हैं, वो फ्री है। तो मैं चाहता हूं कि जनता को उन्होंने सब चीज बताना चाहिए कि भाई क्या चीजें चल रही है एक्चुअल में indianfootball में, क्या डेवलपमेंट के लिए सच में इतना जो सोचा जा रहा है, क्या उसके ऊपर काम चल रहा है, हो रहा है या होगा या नहीं, ये सब चीज उनको पता है। तो मेरे हिसाब से उनको इस बारे में जो है पब्लिकली बताना चाहिए, जिससे एटलीस्ट जितने भी indianfootballfans हैं जो सपने देख रहे होंगे या जो फेक ड्रीम्स भी देख रहे होंगे, उनको रियलिटी पता चल जाए कि क्या एक्चुअली में चीज है। ये कहीं ना कहीं indianfootball के लिए ही अच्छी बात है मेरे हिसाब से, क्योंकि जितना आप रियल रहेंगे उतना आप सही रहेंगे, उतना जो है जनता आपके ऊपर ट्रस्ट भी रखेगी। क्योंकि कई ऐसी चीजें हैं जो ओपन नहीं हो पाती है पब्लिकली, अंदर ही अंदर पता चलती है, हम तक भी पहुंचती है, लेकिन वो चीजें बताने लायक होती नहीं है, इसलिए बताई नहीं जा सकती है। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि जितनी भी बातें अगर वो उनके साइड से रखेंगे तो जनता शायद उसके ऊपर विश्वास करे। और aiff के साइड से तो इस बारे में कुछ भी बोला नहीं जाएगा, मुझे पता है, तो एटलीस्ट जो बोल सकता है वो बोले। ये मेरा एक, मेरा ओपिनियन है इस बारे में कि ऐसा होना चाहिए, जितना ट्रांसपेरेंट रहे उतना सभी के लिए अच्छा, फैंस के लिए अच्छा, प्लेयर्स के लिए अच्छा। तो चलिए मैं आपके थॉट्स जानना चाहूंगा कि Shaji Prabhakaran को aiff से निकालना, इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है, और जो सत्या साहब वहां पर as a general secretary work करेंगे तो आपको अब क्या होप उनसे नजर आती है अगर आप उनके पुराने काम को देखते हैं तो। तो सभी चीजों के ऊपर आपके क्या थॉट्स है मैं आपसे जानना चाहूंगा, because indianfootballfans के थॉट्स सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, because overall हम सभी मिलकर indianfootball को आगे लेकर जाएंगे, indianfootball फॉरवर्ड टुगेदर। तो आपके जो भी थॉट्स है आप कमेंट में लिख के बताइएगा, और जो भी आपको इंटरनल पॉलिटिक्स के बारे में भी कहना हो या आपके दिमाग में भी कुछ आता हो तो आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।